नमस्कार, nyoooz Uttar Pradesh के Podcast khabar din bhar में आपका स्वागत है। तारीख 19 अक्टूबर, दिन मंगलवार। मैं आपके साथ अनुराधा। आइए शुरुआत करते हैं आज के मुख्य समाचारों से। पीएम मोदी करेंगे काशी का दौरा, देंगे 5200 करोड़ की सौगात। यूपी विधानसभा में सत्ता व विपक्ष में जमकर चले शब्दबाण, सीएम योगी आदित्यनाथ ने दिया जवाब। फिर लखनऊ पहुंची प्रियंका गांधी, महिलाओं को टिकट बंटवारे में 33% आरक्षण का आज प्रेस कॉन्फ्रेंस में कर सकती हैं ऐलान। 3 दिनों के अयोध्या दौरे पर संघ प्रमुख मोहन भागवत रामलला के दर्शन भी करेंगे। यूपी में तेज हवाओं के साथ भारी बारिश का अनुमान, कुछ हिस्सों में रविवार से हो रही है तेज बारिश। ये थे आज के मुख्य समाचार और अब खबरें विस्तार से। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 25 अक्टूबर को सिद्धार्थनगर से लौटकर दोपहर बाद वाराणसी आएंगे। पार्टी के आग्रह पर पीएम मोदी के कार्यक्रम में मामूली बदलाव किया गया है। इस दौरे में पीएम बनारस से ही आत्मनिर्भर स्वस्थ भारत योजना लॉन्च करने के साथ ही वाराणसी को 5200 करोड़ की परियोजनाओं की सौगात देंगे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 25 अक्टूबर को दोपहर करीब 2 बजे वाराणसी पहुंचेंगे। करीब 2 घंटे के कार्यक्रम में पीएम मिर्जा मुराद के मेहंदीगंज में सभा को संबोधित करेंगे। इस दौरान प्रधानमंत्री रिंग रोड 2 के पैकेज 1 सहित 32 परियोजनाओं का लोकार्पण करेंगे। इसके साथ ही बजट में प्रस्तावित आत्मनिर्भर स्वस्थ भारत योजना का शुभारंभ करेंगे। दरअसल पहले पीएम का दौरा 25 अक्टूबर को सुबह प्रस्तावित था, मगर जनसभा में 2 लाख लोगों की सहभागिता की तैयारी में जुटी पार्टी दूसरे पहर में कार्यक्रम करना चाहती थी और इसके लिए पार्टी स्तर पर ही दूसरे पहर के कार्यक्रम की मांग भी की गई थी। पार्टी के आग्रह पर ही पीएम मोदी अब सिद्धार्थनगर के कार्यक्रम के बाद वाराणसी आएंगे।
उधर पीएम के जनसभा स्थल को समतल कर अब जर्मन हैंगर पांडाल तैयार किया जाने लगा है। दूसरी तरफ लोकार्पित होने वाली परियोजनाओं को भी अंतिम रूप दिया जा रहा है। कारण पीएम के लोकार्पण के साथ ही परियोजनाओं का लाभ आम जनता को दिलाने का है। अपने संसदीय क्षेत्र के दौरे पर आ रहे प्रधानमंत्री इस बार किसी भी परियोजना का शिलान्यास नहीं करेंगे। यह पीएम का वाराणसी का ऐसा पहला दौरा होगा जिसमें किसी परियोजना का शिलान्यास नहीं होगा। दरअसल कई परियोजनाएं प्रस्तावित तो हैं, मगर उनमें तकनीकी बाधाओं के चलते शिलान्यास के तुरंत बाद उन पर काम शुरू होने की उम्मीद नहीं है। मुख्य सचिव आर.के. तिवारी ने सोमवार को वर्चुअल माध्यम से पीएम आगमन की तैयारियों की समीक्षा की। उन्होंने पीएम के कार्यक्रम में मामूली बदलाव की जानकारी दी और कहा कि लोकार्पण होने वाली परियोजनाओं का भौतिक सत्यापन वरिष्ठ अधिकारी करें। लोकार्पण के साथ ही परियोजनाओं को आम जनता के लिए शुरू किया जाए ताकि लोगों को राहत मिले। मुख्य सचिव ने कहा कि पीएम मोदी की सुरक्षा को लेकर व्यापक तैयारी की जाए और लोकार्पित होने वाली परियोजनाओं की सजावट कराई जाए। उन्होंने विभागवार पूरी हुई परियोजनाओं की समीक्षा की। इस दौरान मंडलायुक्त दीपक अग्रवाल, जिलाधिकारी कौशल राज शर्मा सहित अन्य अधिकारी मौजूद रहे। उधर मंडलायुक्त दीपक अग्रवाल ने भी इससे पहले विभागीय अधिकारियों के साथ समीक्षा बैठक की। uttar Pradesh में विधानसभा उपाध्यक्ष चुनाव को लेकर सोमवार को विधानसभा में सत्ता पक्ष और विपक्ष के बीच जमकर शब्दबाण चले। उपाध्यक्ष पद पर भाजपा समर्थित प्रत्याशी नितिन अग्रवाल की भारी जीत से उत्साहित मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने हुंकार भरते हुए विपक्षी दल सपा को चेताया। क्या कहा इस मौके पर सीएम योगी आदित्यनाथ ने, आइए सुनते हैं।
देश के सबसे बड़े विधानमंडल ने विगत 4.5 वर्षों के अंदर अनेक ऐतिहासिक निर्णय लिए हैं और प्रदेश की 25 करोड़ जनता के हितों के लिए कार्य किया है। हर एक फील्ड में कुछ नया कुछ देखने को मिला है, चाहे वह गरीब कल्याण के लिए हो, युवाओं के कल्याण के लिए हो, महिलाओं के सशक्तिकरण के लिए हो, किसानों के उत्थान और उनके उन्नयन के लिए हो, प्रदेश के इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के माध्यम से देश के सामने uttar Pradesh को निवेश के सबसे अच्छे गंतव्य के रूप में स्थापित करने का हो, या फिर प्रदेश के बारे में जो एक धारणा थी देश की, दुनिया की, उस धारणा को बदलने का रहा हो। विगत 4.5 वर्ष के दौरान ये कार्य सभी uttar pradesh के अंदर हुए हैं और सदन के सभी मान्य सदस्यों ने मिलकर के, सत्ता पक्ष के सदस्य भी थे, विपक्ष के सदस्य भी थे, सभी ने मिलकर के उन लक्ष्यों को प्राप्त करने में अपना योगदान दिया है। और आज यही कारण है कि uttar pradesh के बारे में देश की एक धारणा बदली है। uttar pradesh के बारे में लोग एक अच्छी धारणा के साथ अब सोचने लगे हैं कि हाँ, uttar pradesh देश के का एक ग्रोथ इंजन बनने की सामर्थ्य रखता है। uttar pradesh देश की सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था के रूप में उभरने का मादा रखता है। uttar pradesh जो कुछ भी करेगा वह भारत की अर्थव्यवस्था को एक नई ऊंचाइयों तक आगे ले जाने में काफी मददगार हो सकता है। और इस परसेप्शन को आगे बढ़ाने के लिए, इस युवा ऊर्जा को आगे और ताकत दे जाने की आवश्यकता है। आज यहाँ पर श्री नितिन अग्रवाल का विधानसभा के उपाध्यक्ष के रूप में निर्वाचन इस बात को साबित करता है। मैं एक बार फिर से अपने विधानमंडल दल की ओर से श्री नितिन अग्रवाल जी के उपाध्यक्ष निर्वाचित होने पर बड़ी भारी मतों से 304 मत उनको प्राप्त हुए हैं, तो 304 मतों से भारी बहुमत से उनके निर्वाचन होने पर उन्हें हृदय से बधाई देता हूं।
uttar pradesh में अगले साल की शुरुआत में विधानसभा चुनाव होने वाले हैं और सभी राजनीतिक पार्टियां कमर कसकर सियासी मैदान में आ डटी हैं। सरकार से लेकर विपक्ष तक चुनाव से पहले एड़ी चोटी का जोर लगाते हुए दिखाई दे रहे हैं। पार्टियों ने जोर शोर से चुनाव प्रचार को शुरू कर दिया है। एक तरफ जहां भारतीय जनता पार्टी कई अहम कार्यक्रम करने में जुटी है, वहीं samajwadi party सुप्रीमो अखिलेश यादव विजय रथ यात्रा लेकर जनता का भरोसा जीतने में जुटे हैं। इसके अलावा congress ने भी अब साफ कर दिया है कि वो 2022 चुनाव प्रियंका गांधी वाड्रा के नेतृत्व में लड़ेगी। बता दें, लखनऊ पहुंची प्रियंका गांधी आज प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगी। congress सूत्रों के मुताबिक यूपी विधानसभा चुनाव के टिकट के बंटवारे में महिलाओं को 33% आरक्षण की घोषणा प्रियंका कर सकती हैं। सूत्रों की मानें तो 2 दिन बाद करीब 50 टिकटों की घोषणा में इस ऐलान पर अमल होता भी दिखेगा। congress कैंपेन कमेटी के अध्यक्ष पीएल पूनिया ने चुनाव और प्रियंका गांधी पर बात करते हुए कहा कि प्रियंका ने uttar pradesh में अच्छी पकड़ बना ली है।
उन्होंने लखीमपुर खीरी हिंसा के मामले में आवाज उठाई। इससे पहले उन्होंने उन्नाव, हाथरस और सोनभद्र मामलों में इंसाफ की लड़ाई लड़ी। पीएल पुनिया ने आगे कहा कि प्रियंका ने बेहद कम समय में लोगों का विश्वास जीता है। बीते दिनों उन्होंने लखीमपुर खीरी जाकर पीड़ित परिवारों से मुलाकात कर बातचीत की, जिसे सराहा गया। संघ प्रमुख मोहन भागवत और सरकार्यवाह दत्तात्रेय होसबोले आज से 3 दिन के अयोध्या प्रवास पर रहेंगे। इस दौरान वे रामलला के दर्शन भी करेंगे और संघ की तरफ से चल रहे अखिल भारतीय शिक्षण वर्ग शिविर में शामिल होंगे। शिविर का 21 अक्टूबर को समापन होगा। अखिल भारतीय शिक्षण वर्ग शिविर में राष्ट्रीय प्रमुख सुनील कुलकर्णी, सह प्रमुख जगदीश प्रसाद समेत 500 पदाधिकारी शामिल होंगे। रामलला के भूमि पूजन के बाद संघ प्रमुख पहली बार अयोध्या आ रहे हैं। सूत्रों के अनुसार वो विश्व हिंदू परिषद के क्षेत्रीय कार्यालय में भी पदाधिकारियों से मुलाकात कर सकते हैं। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ अखिल भारतीय शारीरिक वर्ग बहुत महत्वपूर्ण कार्यक्रम है। इसके जरिए नए युवाओं को संघ के कार्यक्रमों के बारे में बताया जाता है। इसके साथ ही शारीरिक शिक्षा के साथ साथ देश की सामाजिक समस्याओं पर भी इस कार्यक्रम में चर्चा होती है। मोहन भागवत ने कहा कि जम्मू कश्मीर को विशेष दर्जा देने वाले अनुच्छेद 370 के अधिकतर प्रावधानों को रद्द करने के बाद भी समस्या पूरी तरह हल नहीं हुई है और अब भी वहां की आबादी का एक हिस्सा आज़ादी की बात करता है। नागपुर में एक पुस्तक विमोचन कार्यक्रम के दौरान मोहन भागवत ने कहा कि समाज को आबादी के इस हिस्से तक पहुंचना चाहिए ताकि उन्हें भारत के साथ एकीकृत किया जा सके। यूपी के कुछ इलाकों में रविवार रात से हो रही बारिश रुकने का नाम नहीं ले रही है। बारिश के कारण कुछ लोगों की मौत की भी खबर है। उधर मौसम विभाग ने आज भी कुछ जगहों पर बारिश का अनुमान जताया है। मौसम विभाग की माने तो यूपी में कुछ जगहों पर अगले 24 घंटे के दौरान बारिश होगी। मौसम विभाग ने बताया कि पूर्वी यूपी में आज जोरदार बारिश हो सकती है। गौरतलब है कि यूपी के कुछ हिस्सों को छोड़कर बाकी सभी जिलों में मौसम का मिजाज बिगड़ा हुआ है। सोमवार को पश्चिमी यूपी में बारिश का ज्यादा जोर देखने को मिला। पश्चिमी यूपी के कई जिलों में देर रात से ही रुक रुक कर बारिश होती रही। बारिश का ज्यादातर असर उत्तराखंड से लगे जिलों में देखने को मिल रहा है।
पूर्वी यूपी के जिलों में बारिश का खासा असर देखने को मिल रहा है, लेकिन इसका असर पश्चिमी यूपी से थोड़ा कम है। अब मौसम विभाग ने आज पूर्वी यूपी के ज्यादातर जिलों में बारिश जताई है। मौसम विभाग के ताज़ा अनुमान के मुताबिक अयोध्या, सुल्तानपुर, बाराबंकी, गोंडा, बलरामपुर, श्रावस्ती, मिर्जापुर, प्रयागराज, बलिया और देवरिया में शाम तक बारिश हो सकती है। इन जिलों में 60 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से तेज हवा के चलने का अनुमान भी जताया गया है। उधर प्रदेश के कई जिलों में लगातार बारिश के बाद सड़कों पर जल भराव की समस्या हो गई है। मुजफ्फरनगर, शामली, बागपत, मेरठ जैसे जिलों में रविवार सुबह से भारी बारिश हो रही है, जिससे जल भराव, बिजली आपूर्ति बाधित होने जैसी समस्याएं पैदा हो गई हैं। खबरों में आज के लिए बस इतना ही। फिर मुलाकात होगी नई खबरों के साथ। तब तक के लिए अनुराधा को दें जाने की इजाजत। नमस्कार।